स्टूडेंट्स, आज हम लोग Hindi 1st के पाठ 14 मेरा बचपन का अध्ययन करने जा रहे हैं। बच्चों, इस पाठ के अंतर्गत बहुमुखी प्रतिभा के धनी रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में बताया गया है। यह एक आत्मकथा है। आत्मकथा किसे कहते हैं? आत्मकथा, आत्म मतलब अपने, अपने बारे में, और कथा मतलब कहानी। यानी जो जब कोई लेखक अपने बारे में लिखता है, अपने बारे में बताता है, तो उसे ही आत्मकथा कहते हैं। इस पाठ के माध्यम से रविंद्रनाथ टैगोर ने अपने बचपन की यादों को आत्मकथा के माध्यम से प्रस्तुत किया है। यानी वे बचपन में कैसे थे, उनकी शिक्षा कैसे हुई और वो प्रकृति के सानिध्य में, प्रकृति से कैसे, प्रकृति के संबंध में कैसे रहे, प्रकृति से उनका संबंध कैसे रहा, ये सभी वो बताते हैं। तो चलिए हम पाठ की ओर चलते हैं और उनकी आत्मकथा को पढ़ते हैं। जब मैं बहुत छोटा था, नौकरों के पास नर्सरी में रहा करता था। उन दोनों धनी परिवारों के लिए यह सामान्य बात थी। बच्चे अपनी माँ को रात ही, रात में ही देख लेते, देख सकते थे। बीमार होने पर पिता से उनकी मुलाकात और भी कम होती थी। नौकरों ही, नौकर ही उनकी देखभाल करते और कहानियाँ सुनाते थे। अपने बारे में रविंद्रनाथ टैगोर बताते हुए कहते हैं कि जब वो बहुत छोटे थे तो वो नौकरों के पास रहते थे, क्योंकि उन दिनों जो शिक्षित परिवार था, बड़े परिवार थे, प्रतिष्ठित परिवार था, उन लोगों के घर के बच्चों के साथ यही कर, किया जाता था कि उनको कहीं हॉस्टल में कहीं दूर रखा जाता था। इस प्रकार से दूर रहने के साथ वो अपनी माँ से भी नहीं मिल पाते थे और उनका स्वास्थ्य खराब होने पर वो उन्हें अपने माता और पिता से भी वो वंचित रहते थे। परिवार से दूर रहने के लिए, मतलब जब वो परिवार से दूर रहते थे, इसलिए उन्हें नौकर ही उनका देखभाल करते थे और नौकर ही उन्हें कहानियाँ सुनाते थे। जबकि आपको पता होगा कि हमें कहानियाँ कौन सुनाता है, हमारी दादी नानी। लेकिन रविंद्रनाथ टैगोर इन सब चीज़ों से वंचित थे, उन्हें कहानियाँ उनके नौकर सुनाते थे। एक ऐसा ही नौकर मेरे यहाँ था जिसका नाम ब्रजेश्वर था। उसके केश और दाढ़ी भूरे रंग की थी, चेहरे की चमड़ी सूखी और तनी थी, स्वभाव से गंभीर था, सोच समझ कर बातें करता था। मैंने सुना थी कि पहले वह गांव के किसी स्कूल में पढ़ाया करता था। छुआछूत के मामले में बहुत कठोर था। नहाने के लिए तालाब में जाता तो डुबकी लगाने के पहले पानी की पाँच छः बार इधर उधर हटाता। नहा कर लौटते समय वह रास्ते पर इतनी सावधानी से चलता था कि उसे कोई छूत न लगे।
आगे वह बताते हैं, चूँकि उनकी देखरेख, उनकी सेवा और उनके उन्हें कहानियाँ रविन्द्रनाथ टैगोर को ये सभी कार्य नौकर ही करते थे। अब वह एक नौकर के बारे में बताते हैं जो उनके यहाँ रहता था, जिसका नाम था ब्रजेश्वर। और ब्रजेश्वर के बारे में वह बताते हुए कहते हैं कि उसके जो केस थे वो भूरे रंग के, केस मतलब बाल, और उसकी दाढ़ी भी जो थी वो भूरे रंग की थी। वो जो व्यक्ति था यानी वो जो नौकर था, वह छुआछूत छुआछूत यानी भेदभाव, किसी से भी बहुत ज़्यादा भेदभाव करता था। छुआछूत उसके अंदर थी। छुआछूत क्या है? एक रूढ़िवादी परंपरा है जिसे लोग कहते थे कि ये नीची जाति का है तो इसे नहीं छुआना है। इसी प्रकार से उस नौकर के अंदर भी था, उस नौकर के मन में भी था। और जब वह नहाने के लिए तालाब में जाता था तो सफाई के मामले में जब वो नहाने के लिए तालाब में जाता था तो तालाब का भी पानी इधर उधर कर कर के ही नहाता था। और रास्ते में जब वो आता था तो सबसे बहुत दूरी बनाए रखता था। इसलिए दूरी बनाए रखता था ताकि उसे कोई छू न दे और वह किसी से छुआ न जाए। खाने के मामले में वह बहुत लालची था। हम बच्चों की थाली में पूरा खाना कभी नहीं परोसता था। दूरी बैठकर पूरी हिलाता रहता था और पूछता, तुम्हें और चाहिए? अब वह नौकर के ही बारे में अभी बता रहे हैं कि वो नौकर जो एक तो छुआछूत के मामले में था ही और ऊपर से वह खाने के मामले में भी बहुत लालची था। रविंद्रनाथ टैगोर बता रहे हैं कि जब बच्चों को वो खाना निकालता था, सभी बच्चों को जब खाना निकालता तो कभी भी पूरा खाना बच्चों को नहीं देता था और हमेशा बच्चों से पूछता था कि तुम्हें और चाहिए, मतलब बस वो पूछता था कि तुम्हें और चाहिए। बच्चे अभी उसके आगे कुछ कहें हाँ या नहीं, उसके ही पहले वो चुप हो जाता था। यानी बच्चों के हाँ या ना कहने पर भी वह दोबारा हाँ कहने का मौका नहीं देता था। दूध के कटोरे भी उसे बहुत पसंद थे, मुझे तो दूध पसंद ही नहीं था। लेखक अपने बारे में कह रहे हैं कि लेखक को दूध नहीं पसंद थे। इस तरह कम खाकर मैं भी कमज़ोर नहीं, ताकतवर ही था। लेखक कह रहे हैं अपने बारे में कि इस प्रकार से वो जो नौकर था वो सबको कम ही खाना देता था, लेकिन इतना कम खा करके भी लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर बता रहे हैं कि वो ताकतवर ही थे, कमज़ोर नहीं थे। पेट दर्द किसे कहते हैं यह मैं नहीं जानता था। स्कूल का स्कूल कभी स्कूल जाने का मन न होता तभी पेट दर्द के बहाने करता था। मेरी माँ परेशान हो नहीं होती थी, मुस्कुरा कर कहती थी स्कूल मत जाओ। और अपने बारे में बता रहे हैं कि कि आ, मतलब वो कभी भी बीमार नहीं होते थे। रविन्द्रनाथ टैगोर बता रहे हैं कि बचपन में कभी भी बीमार नहीं होते थे। अगर उन्हें कभी स्कूल जाने का मन नहीं करता था तो वो सिर्फ एक ही बहाना मारते थे, पेट में दर्द है। तब उनकी माँ मुस्कुरा कर कहती थी, उनकी माँ उनकी बातों को समझ जाती थी कि यह बहाना मार रहा है, और उनकी माँ कहती थी कि ठीक है स्कूल मत जाना।
नौकर मुझे रामायण की कहानियाँ भी सुनाया करते थे। इस कहानियों के आधार पर हमें बाधा भी करते थे। जब उन्हें अपने काम से बाहर जाना होता, मुझे जंग जंगलेदार खिड़की के पास बैठाकर खड़िया के चारों ओर लकीर खींच देते, फिर कहते, छोटे मालिक, इसके बाहर नहीं निकलना। तुम तो जानते हो कि लक्ष्मण की खींची रेखा बाहर निकलने पर सीता मैया का क्या हाल हुआ था। भयानक राक्षस उन्हें पकड़कर ले गया था, याद है ना? <laughs> अब वो अपने नौकर के बारे में बताया कि जो भी नौकर थे वो शुरू में ही बता रहे हैं कि उनके नौकर ही क्या करते थे, उनकी सेवा करते थे, उन्हें कहानियाँ सुनाते थे। तो नौकर रामायण की भी कहानियाँ सुनाते थे उन्हें। और जब उन नौकरों को कहीं बाहर जाना होता था तो लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर को खिड़की के पास जंगले मतलब जंगले के पास बैठा देते थे, ठीक है, और चारों तरफ से एक लकीर खींच देते थे और इसे कहते थे, लकीर खींचने के बाद वो ये कहते थे कि आप इससे बाहर नहीं जाना। चूँकि वो नौकर रामायण की कहानियाँ सुनाए रहते थे तो उस रामायण की कहानी में उन्हें यह भी सुनाया सुनाए होंगे कि जब सीता जी उस लक्ष्मण रेखा को पार करती हैं तो क्या होता है, यानी उन्हें उनका रावण हरण कर लेता है। ये कहानी रविन्द्रनाथ टैगोर सुने होते हैं उनके नौकर के द्वारा, इसलिए नौकर कहता है जब उन्हें कहीं जाना होता है तो एक लकीर खींच देता है, लक्ष्मण रेखा खींच देता है और कहता है कि इससे बाहर तुम नहीं जाना, क्योंकि तुमको पता है कि इससे बाहर जाने पर सीता मैया का क्या हुआ था, सीता माता के क्या साथ हुआ था, उन्हें राक्षस पकड़ लेके गया था, याद है ना। और वो कहता है कि मतलब तुम्हें ये बात याद है ना, इसलिए क्योंकि उसने नौकर ने रामायण की कहानियाँ सुनाई थी रविन्द्रनाथ टैगोर को। मुझे घेरे में बंद कर नौकर चले जाते। मैं खिड़की से बाहर तालाब और बड़े से बरगद के पेड़ को देखता घंटों बैठा वहीं रहता। वहीं से मैंने चीज़ों को ध्यान से देखना और उन्हें अपनी यादों में संजोना सीखा। थोड़ा बड़ा होने पर मुझे नौकरी की देखभाल करने से अलग कर दिया गया है। फिर अपने भाई बहनों से मिलने जुलने के मौके मिलने लगे। अब लेखक कह रहा है कि जब उन्हें नौकर एक जगह बंद करके चले जाते थे तो वो क्या करते थे, वो अकेले रहते थे, इसलिए चुपचाप खिड़ चूँकि उन उन्हें कहाँ बैठाते थे, खिड़की के पास बैठाते थे, और वो खिड़की थी जो जंगलेदार थी, मतलब दिखाई देता था सब कुछ बाहर का। तो जब अकेले रहते थे रविन्द्रनाथ टैगोर तो तालाब की तरफ देखते थे और वहाँ उधर बरगद का पेड़ रहा होगा तो उसे ही ध्यान से देखते थे। इस प्रकार से वह प्रकृति के प्रकृति का सानिध्य कर पाए, मतलब प्रकृति को वह बहुत ही ध्यान से देखते थे।
और उन्हें अपनी यादों में रखते थे, सजा करके रखते थे। लेखक कह रहे हैं कि जब वो थोड़े से बड़े हुए तो उन्हें नौकरों की देखभाल करने से अलग कर दिया गया, मतलब नौकर उनकी देखभाल करे इस चीज़ से उन्हें स्वतंत्र कर दिया गया। और जब वह उन्हें नौकरों से नौकरों के साथ दे, देखभाल करने से स्वतंत्र कर दिया गया तो इस प्रकार से उनसे अन्य भाइयों भाई बहनों से मिलने का मौका मिला। मैं अपने पिता की चौदहवीं संतान था। चौदहवीं संतान यानी वो लोग चौदह भाई बहन थे। मेरे कई भतीजे और भांजे भी मुझसे बड़े थे। चूँकि वह अपने माँ बाप के चौदहवें संतान थे, चौदहवें बच्चे थे और इसलिए उनके भतीजे और भांजे बड़े बड़े थे। बड़ी चौदहवीं संतान मतलब सबसे अंतिम के ये थे। और इस प्रकार से मान लीजिए अगर वो चौदहवीं होते हैं तो इनके बड़े भाई या बहन जो भी रहे होंगे तो उनकी शादी हो गई होगी, उनके बच्चे हो गए होंगे। इस प्रकार से वो कह रहे हैं कि मेरे कई भतीजे और भांजे उनसे बड़े थे। बड़ी बहन का लड़का सत्य और सोमेंद्र मेरे रो, मेरे रोज के साथी थे। यानी इनकी जो सबसे बड़ी बहन थी उनके बच्चे सत्य और सोमेंद्र थे जो इनके साथी थे। सत्य मुझे एक बात के लिए हमेशा डराता रहता था, शांति निकेतन कभी मत जाना। मुझे आश्चर्य होता, क्यों नहीं जाना, पिताजी वहाँ रहते हैं, वहाँ उनका मकान है। यानी उनके पिताजी शांति निकेतन में रहते थे और शांति निकेतन में उनका घर था, एक मकान था। लेकिन शांति निकेतन जाने के लिए जो उनकी बहन का लड़का सत्य था वो हमेशा डराता रहता था कि वहाँ पर मत जाना। तो लेखक को बहुत आश्चर्य होता था कि सत्य वहाँ जाने से क्यों डराता है मुझे। सत्य कहता, लेकिन वहाँ का सफ़र बहुत खतरनाक है, वहाँ रेलगाड़ी से जाना होता है और रेलगाड़ी तो मौत का फंदा है, लोगों को इधर उधर फेंकती चलती है। चूँकि शांति निकेतन दूर था इसलिए वह याद दिलाता रहता था, ये कहता था कि जब तुम शांति निकेतन जाओगे तो वहाँ का जो रास्ता है, वहाँ का जो सफ़र है वो बहुत खतरनाक है और रेलगाड़ी से जाने पर रेलगाड़ी इधर उधर सबको फेंक देती है। यह कौन डराता था? ऐसा कह करके उनकी बड़ी बहन का बच्चा बेटा सत्य डराता रहता था। जब मैं बड़ा हुआ तो पहली बार रेलगाड़ी से शांति निकेतन गया। तब जाना रेल की यात्रा वैसी भयानक नहीं होती थी जैसी सत्य ने बताई थी। जब रविंद्रनाथ टैगोर हुए बड़े हुए तो वो उन्हें रेलगाड़ी से शांति निकेतन जाने का मौका मिला। तो वह उन्होंने समझा कि शांति निकेतन का रास्ता या सफ़र उतना भयानक नहीं है जिस जिस प्रकार से सत्य ने बताया था। क्योंकि सत्य ने क्या कहा था? सत्य ने ये कहा था कि शांति निकेतन का जो सफ़र है, वहाँ का जो रास्ता है वो बहुत भयानक है और रेलगाड़ी से जाने पर रेलगाड़ी इधर उधर फेंक देती है।
मुझे पढ़ाने एक मास्टर जी आया करते थे। तब मैं तब आठ साल का था। रविंद्रनाथ टैगोर अब आठ साल मतलब जब उनके आठ साल पूरे हो गए तब की वो घटना बता रहे हैं कि जब वो आठ साल के थे तो उन्हें घर पर पढ़ाने के लिए एक अध्यापक आते थे। एक बार बरसात का मौसम था, सड़कों पर पानी भर गया था। मैं चाह मैं चाह रहा था कि मास्टर जी न आए, न आ पाए, लेकिन मेरी तमाम उम्मीदों की मिट्टी से मिलता हुआ सड़क के मोड़ पर उनका पैबंद लगा हुआ काला छाता दिख ही पड़ा। लेखक कह रहे हैं कि आ, मतलब रविंद्रनाथ टैगोर ये कह रहे हैं कि वो एक दिन बारिश का मौसम था। बारिश का मौसम था और वो ये सोच रहे थे कि उनको आज मास्टर साहब पढ़ाने ना आए। मतलब कभी कभी ऐसा होता है, हम सबके साथ ऐसा होता है कि जब हमें पढ़ने का मन नहीं करता है या फिर कभी बारिश होती है, कभी ऐसा मौसम होता है तो हम सभी पढ़ना नहीं चाहते हैं। तो उस दिन क्या, यही कि हमारे मास्टर साहब आज हमको पढ़ाने ना आए। इसी प्रकार एक बार रविंद्रनाथ टैगोर के साथ हुआ, जब वो आठ साल के थे। एक दिन बारिश का मौसम था, बारिश हो रही थी। वो उस दिन ये चाह रहे थे कि उनके मास्टर साहब उन्हें पढ़ाने न आए, लेकिन उनकी उम्मीदों पर पानी फिर गया, यानी जैसा वो चाहते थे वैसा न हुआ। जब वह देखे कि रास्ते में मतलब आ, सड़क की मोड़ पर उनका पैबंद लगा काला छाता दिख ही पड़ा। पैबंद मतलब चकती आप जिसको जानते हैं कि जैसे मान लीजिए कोई चीज़ें फटी हों और उस पर अलग से कपड़ा रख करके सिला गया हो, तो उसी प्रकार उनके मास्टर का छाता था, मतलब उस पर दूसरा कपड़ा लगा करके सिला गया था। मोड़ पर पैबंद लगा काला छाता दिख ही पड़ा। अब कोई उपाय नहीं था, मुझे नींद भी आने लगी थी। अजीब बात थी यह कि उनके जाते ही मेरी आँखों से नींद गायब हो गई। मतलब लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर ये कह रहे हैं कि जब उन्हें मैंने आता देखा तो उन्हें उस समय नींद भी आ रही थी, लेकिन जब मास्टर साहब आए तो मास्टर साहब जब पढ़ा करके जाने लगे उसके बाद लेखक की नींद भी नहीं लगी, मतलब लेखक को नींद भी नहीं आ रही थी। तो आपने समझा कि इस समय रविन्द्रनाथ टैगोर किसके बारे में बता रहे थे, जब वो आठ साल के थे और बरसात हो रही थी और वो जब चाहते हैं कि उनके मास्टर साहब उन्हें पढ़ाने न आए, लेकिन उनके मास्टर साहब आ जाते हैं। उनकी सोच के अनुसार ऐसा कुछ नहीं होता है, मास्टर साहब आ जाते हैं और उन्हें पढ़ाते भी हैं। शुरू शुरू में स्कूल जाने का मेरा बहुत मन करता था।
मतलब जब वो आठ साल के थे तब की वो बात बताते हैं कि उन्हें घर पर पढ़ाने उनके मास्टर साहब आते थे। लेकिन उन्हें भी बाकी बच्चों के जैसे बाकी बच्चों का मन होता है ना कि हम शुरू शुरू में स्कूल जाएँ, लेकिन उनके साथ ऐसा कुछ नहीं होता था। चूँकि वह प्रतिष्ठित परिवार के थे और बहुत ही धनी परिवार के थे, तो उस समय धनी परिवार के बच्चों के साथ ऐसा ही हुआ करता था कि उन्हें घर पर ही पढ़ाने के लिए अध्यापक आते थे। बाकी बच्चों के समान ही मतलब जिस प्रकार बा, बाकी बच्चों का मन करता है कि वो विद्यालय जाएँ और वहाँ पर पढ़ें, उसी प्रकार रविंद्रनाथ टैगोर का भी मन करता था कि वो बाहर जाएँ, स्कूल में जाएँ और वहाँ पर पढ़ें। सुबह सत्य और सोमेंद्र की गाड़ी से स्कूल जाते देख मैं भी रोता गिड़गिड़ाता। जब सत्य और सोमेंद्र, सत्य और सोमेंद्र कौन है? उनकी बड़ी बहन के लड़के हैं। तो जब सत्य और सोमेंद्र गाड़ी से स्कूल जाते थे तो उन्हें भी मन करता था और इसलिए उनको ज़्यादा देख करके वो रोते गिड़गिड़ाते थे। आखिर मुझे भी स्कूल भेजा गया। घर पढ़ाने वाले मास्टर जी बहुत नाराज़ हुए। उन्होंने मुझे डांटते हुए कहा, अभी तुम स्कूल जाने की जिद कर रहे हो, वह वह दिन जल्दी ही आने वाला है जब तुम स्कूल न जाने के लिए रोओगे। क्या होता है कि हम शुरू में बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं, बहुत उत्साहित होते हैं कि विद्यालय जाएंगे, लेकिन जब हम विद्यालय जाने लगते हैं तो कुछ दिन के बाद से यही होता है कि हम ना जाएं। ठीक उसी प्रकार से अपने बचपन की यादों को बता रहे हैं चूँकि रविन्द्रनाथ टैगोर, तो उनके साथ भी ऐसा ही होता है बाकी बच्चों के साथ। जब उनकी बहन के लड़के सत्य और सोमेंद्र जाते हैं तो उनको देख करके वो भी रोते हैं कि वो भी विद्यालय जाएंगे। तो घर पर उनके जो मास्टर पढ़ाने के लिए आते हैं वो कहते हैं कि किसी दिन ऐसा, कोई ऐसा दिन आएगा कि तुम भी बोलोगे कि मुझे नहीं जाना है स्कूल। और सचमुच यह दिन जल्दी ही आ गया। जब उन्हें स्कूल भेजा गया तो लेखक बता रहे हैं कि वो दिन जल्दी ही आ गया जब ऐसा हुआ जो मास्टर साहब ने बात कही थी। मास्टर साहब ने क्या कही थी कि वो दिन जल्दी ही आ जाएगा जब तुम भी बोलोगे कि मुझे स्कूल नहीं जाना है। मुझे स्कूल से नफरत हो गई। प्रकृति और खुले आकाश से दूर एक कमरे में बंद होकर पढ़ना मुझे खराब लगता था। क्योंकि रविन्द्रनाथ टैगोर को क्या पसंद था? प्रकृति, खुला वातावरण, ये सब पसंद था। लेकिन विद्यालय में कहाँ रहना पड़ता है? एक कमरे में रहना पड़ता है, प्रकृति से दूर, तो उन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। मैं स्कूल से छुट्टी के समय सोचता, जो मुंशी जी के मेरे जो मुंशी जी मेरे भाइयों को अरबी फारसी पढ़ाते थे, उनसे छुट्टी के लिए उनसे छुट्टी के लिए क्लास टीचर की को अर्जी लिखवाने की विनती करता। लेकिन स्कूल में विज्ञान और चित्रकारी में मुझे मज़ा आता था।
उन्हें जब छुट्टी लेना होता था तो उनके भाई और बहनों के लिए क्लास टीचर जो थे उनसे अर्जी लिखवाते थे, यानी एप्लीकेशन लिखवाते थे घर जाने के लिए। लेकिन ये चीज़ था कि उन्हें विज्ञान मतलब साइंस और चित्रकारी कला ये सब करना उन्हें अच्छा लगता था। उन्हीं दिनों में कविता भी मुझे कविता भी लिखने लगा। एक कॉपी में एक कॉपी में कविता लिखकर उसे जेब में लिए फिरता। सत्य और सोमेंद्र ने वे कविताएँ पढ़ी तो उन्हें आश्चर्य हुआ। फिर मेरे शिक्षकों ने भी वे कविताएँ पढ़ी और तारीफ़ की। यह बात पिताजी के पास भी पहुँची। उन्होंने कविताएँ देखी और मुस्कुरा पड़े। उन दिनों की बात लेखक बता रहे हैं कि जब वो स्कूल जाया करते थे, वह उस समय कविता भी लिखने लगे और उनकी कविताओं को उनके जो बड़ी दीदी के जो बच्चे थे सत्य और सोमेंद्र वे भी पढ़े। फिर वो कविता उनके पिताजी के पास आई और वो भी पढ़ करके मुस्कुराए। स्कूल में और रुचि होने के बावजूद मेरी पढ़ाई बराबर चलती रही। मतलब स्कूल में उनकी रुचि नहीं थी, लेकिन उनकी पढ़ाई, उनका अध्ययन लगातार चलता ही रहा। घर पर ही भाषा, गणित, विज्ञान, चित्रकला, संगीत सभी सिखा सिखाए जाते। शरीर को स्वस्थ बनाने बनाने पर भी जोर दिया जाता। घर में संगीत के स्वर भी गूंजते रहते। तरह तरह के लोग घर पर आते, कोई भालू नचाता, कोई सांप का खेल दिखलाता, कोई नाटक दिखलाता और कोई बाजीगरी। यह सब देखकर हमें बहुत मज़ा आता। वो कह रहे हैं कि पढ़ा उनके उन्हें बाकी विषयों जैसे गणित गणित, विज्ञान, चित्रकला आदि और इसके साथ ही संगीत की शिक्षा घर पे ही दी जाने लगी। इसके साथ ही जब आ, होता है कि आ, कोई सांप नचाने वाले, कोई मदारी वाले आते हैं, तो ये सब देख करके लेखक को बहुत अच्छा लगता था। हमें प्राचीन धर्मों, परंपराओं, आदर्शों और रीति रिवाजों का आदर करना सिखाया जाता। मुझे रामायण और महाभारत से तो लगाव ही हो चुका था, अब प्राचीन बंगला पुस्तकों को भी पढ़ने में भी रुचि जागी। मतलब उन्हें महाभारत और रामायण की कहानियाँ शुरू से सुनाई जाती थी, शुरू से उनके नौकर उन्हें कहानियाँ सुनाते थे। तो इस प्रकार से उनकी रामायण और महाभारत में रुचि होने के साथ ही बंगला पुस्तकों में भी, प्राचीन बांग्ला पुस्तकों को पढ़ना भी उन्हें अच्छा लगने लगा। इसलिए वो किताबों से जो किताबें सोने वाले कमरों में अलमारियों में बंद रहती थी, उन्हें निकाल कर वे कभी-कभी चाची की साड़ी के छोर से बंधे चाबी के गुच्छों से भी चुराना पड़ता था। वो कह रहे उनकी चाची जो थी वो किताब जो बांग्ला की पुस्तकों पुस्तकें थी वो अलमारी में रखी रहती थी और उसकी चाबी उनकी चाची के पास रखी रखी रहती थी। उनकी चाची चाबी को अपने आंचल के कोने पर बाँध करके रखती थी। तो लेखक कह रहे हैं कि किताबों को पढ़, पुस्तकों को पढ़ने के लिए उन्हें कभी कभी चाबी भी चुरानी पड़ती थी।
जब पिताजी यात्रा पर बाहर गए, मैं चुपचाप उनके कमरे में घुस जाता, अपनी कुर्सी पर बैठकर उनकी कोई किताब पढ़ने लगता। जब मैं बारह वर्ष का था, आठ वर्ष के बारे में बताया लेखक ने कि उनके साथ आठ वर्ष के जब वो थे तो उनके साथ क्या क्या घटना हुई। यानी आठ साल के बाद अपने मास्टर साहब की बात बताते हैं, फिर आठ आठ साल तक, आठ साल के बाद उन्हें स्कूल भेजा गया। स्कूल में उन्हें क्या क्या अच्छा लगा, मतलब किसमें उनकी रुचि थी, किसमें अरुचि थी, ये सब उन्होंने बताया। अब वो बताते हैं जब वो बारह वर्ष के थे, बारह वर्ष के समय उनका मेरा उपनयन संस्कार किया गया। जब बारह वर्ष के थे तो उनका उपनयन संस्कार किया गया, जैसे जनेऊ जो पहनाया जाता है वो। केसरिया कपड़े पहन पहनकर और सिर मुंडाकर कमरे में गायत्री मंत्र का जाप करने में मुझे बहुत मज़ा आया। यानी जब उनका उपनयन संस्कार हुआ, उनके बाल मुंडवाए गए, उनका सिर मुंडवाया गया और गायत्री मंत्र के साथ उन उसका गायत्री मंत्र के साथ करवाया गया उनका उपनयन संस्कार, तो उन्हें बहुत मज़ा आया, बहुत अच्छा लगा। मैं सिर्फ इस बात से परेशान था कि सिर मुंडे पर मैं स्कूल कैसे जा पाऊँगा, लेकिन उसे उसकी नौबत नहीं आई। उत्सव समाप्त होने पर ही पिताजी ने मुझे बुलाया और पूछा, तुम कुछ महीनों के लिए मेरे साथ यात्रा पर जाना पसंद करोगे? जब उनका उपनयन संस्कार हुआ, रविन्द्रनाथ टैगोर का जब उपनयन संस्कार हुआ तो उन्हें बहुत अच्छा लगा, लेकिन उन्हें इस बात की दुखी थी कि वो स्कूल कैसे जाएंगे, क्योंकि उनका सिर मुंडवा दिया गया था। तो वो सोचते कि जी जब मैं स्कूल जाऊंगा तो बच्चे चिढ़ाएंगे उनसे, उन्हें अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन वो बता रहे हैं कि इस बात की नौबत नहीं आई, मतलब वो दिन नहीं आया कि मुझे स्कूल जाना हो। कब? उपनयन संस्कार के बाद से। एक दिन उनके पिताजी ने उन्हें बुलाया और उन्हें यात्रा पर जाने के लिए कहा। घर से निकलकर यात्रा पर जाने के लिए बहुत बहुत खुशी हो रही थी। मैं पिताजी के साथ पहले शांति निकेतन गया। पिताजी के नज़दीक आने का यह मौका मिला था मुझे। पिताजी मुझे छोटे छोटे काम करने को कहते, मैं उनकी घड़ी में चाबी देता, उनके खुदरे पैसे को संभालता, भिखारियों को भीख देता। अब पिताजी के साथ मतलब उनका पिताजी का कि उनके साथ कैसा रहा, व्यवहार कैसा रहा, ये सब बता रहे हैं कि जब पिताजी ने उन्हें यात्रा पर जाने के लिए कहा तो वो बहुत खुश हुए और पिताजी के साथ जाने सबसे पहले वो शांति निकेतन गए, जिससे वो क्या हुआ, उनका जो संबंध हुआ बहुत नज़दीकी संबंध हो गया पिताजी का और रविन्द्रनाथ टैगोर का। इस प्रकार से वो पिताजी के जैसे उनके छोटे छोटे काम करते थे, जैसे घड़ी में चाबी दे देना और उनके खुदरे पैसे जो भी थे उनको संभाल करके रखना और भिखारियों को कुछ देना, दान देना, भीख देना, ये सब काम उन्हें अच्छा लगता था।
वहीं मुझे पता चला कि कविताएँ लिखने के लिए शांति निकेतन से बेहतर कोई जगह नहीं है। मैं ना बगीचे में नारियल नारियल के पेड़ के नीचे ज़मीन पर बैठ जाता, सामने अगले पैर फैला लेता और लिखने लगता। जब वो शांति निकेतन गए तो उन्हें शांति निकेतन में यह लगा कि इससे जगह, इससे अच्छी जगह कोई और भी नहीं है जहाँ वे कविताएँ लिख सके, क्योंकि वो कक्षा आठ में थे तभी से वो कविताएँ लिखते थे। तो जब वो शांति निकेतन गए बारह साल के बाद से, तो शांति निकेतन ही उन्हें बहुत अच्छा लगा जहाँ पर वो कविताएँ लिख सके। नीली नोटबुक फट गई थी। अब मेरे पास पक्की जिल्द वाली एक नई नोटबुक आ गई थी। कुछ दिनों के बाद हम अमृतसर गए, वहाँ एक महीना ठहरे। पिताजी मुझे अंग्रेजी, बांग्ला, व्याकरण, संस्कृत व विज्ञान पढ़ाने पढ़ाने विज्ञान पढ़ाते। अब वो बता रहे हैं कि शांति निकेतन के बाद से वो अमृतसर उनके पिताजी गए, जिससे रविन्द्र रविन्द्रनाथ टैगोर भी जाते हैं। वहाँ एक महीना ये लोग रुकते हैं। पिताजी उन्हें वहाँ पर अंग्रेजी, बंगला, व्याकरण और संस्कृत पढ़ाते हैं। इनके पिताजी खाना खाना सादा खाना पसंद करते थे और लेखक को रविन्द्रनाथ टैगोर को भी खाना ही अच्छा, वही खाना अच्छा लगता था। इस यात्रा के दौरान पिताजी का उन्होंने दूसरा रूप देखा, जबकि अपने जन्म स्थान जोड़ा साकों में हम लोग उनसे डरते थे। वो कह रहे हैं कि उन अपने जन्म स्थान मतलब जब बचपन था तो उनका जहाँ जन्म हुआ था रविन्द्रनाथ टैगोर का, वहाँ पर वो पिताजी से डर डर के रहते थे, लेकिन जब वो यात्रा के दौरान वो साथ साथ रहते थे, इस प्रकार से वो बोल रहे हैं कि पिता का दूसरा स्वरूप देखने को मुझे मिला। घर लौटकर मैं अपनी यात्रा के किस्से सबको सुनाया करता। माँ को मुझ पर बड़ा गर्व होता। घर में मेरे बड़े भाई ज्योतिरिंद्र और भाभी कादम्बरी मुझे कविता से जुड़ने में मदद करते। माँ की मृत्यु के बाद बड़ी बहन सौदामिनी मेरा ध्यान रखने लगी। नाटक और संगीत के अलावा ज्योतिरिंद्र की रुचि घुड़सवारी और तैराकी में भी थी। वे मुझे घुड़सवारी और तैराकी सिखाते। एक बार वे मेरे लिए किराए पर एक टट्टू ले आए। वो कह रहे हैं कि उनके जो बड़े भाभी भैया और भाभी थे, उन लोगों के साथ, उन लोगों मतलब उनकी माँ की जब मृत्यु हो गई तो उन्होंने उनका ध्यान रखना शुरू कर दिया। इसके अलावा ज्योतिरिंद्र जो थी ज्योतिरिंद्र जो थे, उनकी रुचि घुड़सवारी में थी, तो इसलिए वो घुड़सवारी में भी आनंद लेते थे लेखक। मैं उस सिर्फ वो कह रहे हैं कि उनकी घुड़सवारी में मन रखती थी, इसलिए वो एक दिन टट्टू एक किराए पर लाए घुड़सवारी करने के लिए।
मैं उस पर चढ़कर देहात की ओर निकल गया। देहात मतलब गांव की तरफ निकल गए। मैं उस पर सिर्फ इसलिए नहीं गिरा कि ज्योति दादा का भरोसा था कि मैं नहीं गिरूंगा। मतलब वो कह रहे हैं कि मैं गिर जाता, लेकिन ज्योति बाबा जो थे उनके, उनका भरोसा था कि वो नहीं गिरेंगे, इसलिए वो नहीं गिरे। ज्योतिरिंद्र दादा नाटक लिखा करते थे। नाटक के लिए मुझे गीत मुझसे लिखलवा लिखवाते। नाटक के बीच जब वे गीत गाते गाए जाते तो सबको आश्चर्य होता है कि एक कम उम्र के लड़के ने यह गीत लिखा है। ज्योतिरिंद्र के बारे में बता रहे हैं कि वो नाटक लिखते थे और उस नाटक में जब गीत गाना होता था तो वो कौन गीत गाता था? रविन्द्रनाथ टैगोर। और जब वो उसमें गीत गाते थे नाटक में तो सब जब सुनते थे, देखते थे तो सबको आश्चर्य होता कि यह इतना छोटा, इतना कम उम्र का लड़का कोई इतना अच्छा गीत कैसे गा सकता है। क्योंकि लेखक अपनी बात कब की बता रहे हैं? बारह साल के बाद की। मैं सोलह साल का हो गया था। मेरे भाई बहन ने भविष्य को लेकर के मेरी चिंता करने लगे। लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर ने कब की बात बताई? एक आठ साल, मतलब आठ पहले की, फिर आठ साल की, फिर बारह साल के बाद जब वो शांति निकेतन अमृतसर गए अपने पिताजी के साथ यात्रा पर, वहाँ पे उन्हें कविताएं लिखने का मौका मिले, मिला। अब वो बता रहे हैं सोलह साल के बाद की बात। जब वो सोलह साल के हो गए तो उन्हें उनके भाई और बहनों को चिंता होने लगी। भाई सत्येंद्रनाथ ने सुझाव दिया कि मुझे इंग्लैंड भेज दिया जाए। मुझे वहाँ मैट्रिकुलेशन की परीक्षा पास कर कानून की पढ़ाई करनी थी। इससे पहले चुस्त और आधुनिक बनने के ख्याल से मुझे अहमदाबाद में सत्येंद्र दादा के पास रहना पड़ा। मतलब उनके जो भाई थे सत्येंद्रनाथ, उन्होंने यह कहा कि उन्हें मैट्रिकुलेशन की परीक्षा पास करने के लिए, मतलब कानून की पढ़ाई करने के लिए इंग्लैंड भेजा जाए। लेकिन उन्हें अहमदाबाद सत्येंद्र दादा के पास रहना पड़ा। अहमदाबाद और मुंबई में छः महीने रहने के बाद मे, मेरे इंग्लैंड रवाना होने का वक्त आ गया। यानी पहले वह अहमदाबाद रहे और वहाँ से छः महीने के बाद वह इंग्लैंड जाने के लिए रवाना होने वाले थे। 20 सितंबर 1878 में शाम के पाँच बजे मैं पूना नाम के समुद्री जहाज से मुंबई से इंग्लैंड के लिए रवाना हुआ। डेक की रेलिंग के पास अकेला खड़ा था। डेक की, डेक क्या होता है? डेक जो जहाज की छत होती है उसे ही डेक कहते हैं। तो वहीं के रेलिंग के पास लेखक बोल रहे हैं कि अकेले खड़े थे। मैं जेटी और जहाज के बीच का बढ़ता हुआ अंतर देख रहा था। जो जेटी मतलब जो घाट होता है वहाँ का, और मैं जेटी के जहाज़ के बीच का बढ़ता हुआ अंतर देख रहा था, यानी जब जहाज़ आगे की तरफ़ बढ़ रही थी और जो घाट है उसके बीच में क्या अंतर है। चूँकि रविन्द्रनाथ टैगोर का प्रकृति के साथ सानिध्य हो गया था, प्रकृति के साथ संबंध हो गया था, तो इसलिए वो कह रहे हैं कि वो जेटी मतलब जो घाट थी और जहाज़ के बीच जो संबंध था उसको वो बहुत ही बारीकी से देख रहे थे। अचानक मुझे उदासी ने घेर लिया। मैं अपने पीछे भारत का किनारा ही नहीं, मेरे बचपन को को भी छोड़े जा रहा था। मैं फ़ौरन डेट डेक से हट गया और अपने केबिन में जाकर लेट गया। अब वो कहते हैं कि वो उन्हें ऐसा लगा कि जब वो जहाज़ में बैठे हैं और इंग्लैंड की ओर जा रहे हैं तो उन्हें ऐसा लगा कि वो अपने भारत से, अपने बचपन से बहुत दूर जा रहे हैं। अब वो क्या करते हैं, फ़ौरन डेट से हट हट जाते हैं, मतलब जो जगह रहती है, डेक रहती है जो, उससे हट जाते हैं, जहाज़ की छत से क्या करते हैं वो हट जाते हैं और अपने केबिन में आकर के पुनः वापस आ जाते हैं। तो बच्चों, ये रही रविन्द्रनाथ टैगोर की बचपन की यादें और उनकी आत्मकथा। मतलब इस आत्मकथा में उन्होंने अपने बचपन के बारे में सारी चीज़ें बताई हैं। जब वो आठ साल के थे, आठ साल के पहले उनका बचपन क्या था, वो कहाँ रहते थे, वो शांति निकेतन कैसे गए, शांति निकेतन में पिताजी के साथ कैसे रहे, उनका संबंध कैसा रहा और वो अमृत साथ के साथ बाकी कौन सी यात्राएँ करते हैं, उन्हें कविताएँ लिखने की रुचि कब से जागृत होती है, ये रही उनकी बचपन की यादें। तो बच्चों, यह पाठ जो था मेरा बचपन यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।